महरास्ट में सुमवार को मराठा रिजर्वेशन आंदोलन हिंसक हो गया और NCP विधायक प्रकास सोलंके के आवास पर प्रदर्शन कारियों ने तोड़ फोड़ की और आग लगा दी बेड़ इस्तित आवास में जिस वक्त याग लगाई गई उस वक्त प्रकास सोलंके घर के अंदर अपने परिवार के साथ मौजूद थे प्रकास सोलंके ने कहा कि सौभाग्य से मेरे परिवार का कोई भी सदत से या करमचारी खायल नहीं हुआ हम सभी सुरक्षित हैं लेकिन आग की वचा से संपत्ती को भारी नुकसान पहुँचा इस घर्णा पर मुख्यमंत्री एक नाशिंदे ने विरोध चताया और कहा मनो चारांगे पार्टिल को इस तथ्या पर ध्यान देना चाहिए कि ये विरोध क्या मोड ले रहा है ये गलत दिशा में जा रहा है